हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जो रेसिपी लेके आई हूँ इसे आप सुबह के नाश्ते में या शाम की चाय के साथ किसी भी टाइम खा सकते हैं। इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं और इतनी टेस्टी लगती है कि इसके साथ आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, चटनी न सॉस न सब्जी। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले लेना है एक कप गर्म पानी। इतना गर्म होना चाहिए कि जैसे आप हाथ डालें तो गर्म का एहसास हो। अब इस गर्म पानी में डालना है एक कप सूजी। आप कोई सा भी सूजी ले सकते हैं, यदि बारीक सूजी है तो बारीक सूजी भी या मोटा वाला है वो भी, दोनों में से कोई सूजी ले लें। 10 मिनट के लिए सूजी को फूलने के लिए छोड़ देना है। 10 मिनट में ये अच्छी तरह से पूरा फूल जाएगा। जब तक ये फूलता है तब तक हम एक मसाला रेडी कर लेते हैं। अब लेना है एक पैन, पैन कढ़ाई कुछ भी ले सकते हैं। अब उसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच खड़ा धनिया, साथ में ही लेंगे आधा चम्मच सौंफ। सौंफ से अच्छा फ्लेवर और टेस्ट दोनों आता है। साथ में ही डालेंगे दो पीस लौंग, ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि लौंग गर्म होता है। अब पैन को गैस पे चढ़ाना है और इस मसाले को दो से तीन मिनट तक भूनना है। थोड़ा सा ही मसाला है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा भूनने में, दो से तीन मिनट में अच्छी तरह से भुन जाएगा। और जब मसाला को भूने तो गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें, मीडियम फ्लेम में ही भूनना है। अब मसाले से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, ये मसाला भुन चुका है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। ऑफ करके ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। हमने 10 से 15 मिनट के लिए सूजी को ढक के रखा था तो अच्छी तरह से ये फूल चुका है। फूलने के बाद ये एकदम चिकना हो गया है। जैसे हाथ में लेंगे, मैश करेंगे तो गीला आटा कैसा होता है वैसा ही हो गया है। एक बार चम्मच से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने में आप देख सकते हैं सूजी पूरी अच्छी तरह से पानी सोख लिया है। सोखने के बाद थोड़ा सा ये सख्त हो गया है। अब इसमें हमें डालना है एक कप गेहूं का आटा। गेहूं का आटा डालने से बाइंडिंग अच्छा आता है। अब डालना है इसमें मसाला। जो मसाले को हमने भून के रखा था उस मसाले को दरदरा पीस लिया है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। अब इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच अजवाइन। अजवाइन को इस तरह से हाथ से रब करके डालेंगे, इससे अच्छा फ्लेवर आता है, उभर के आता है अजवाइन का। साथ में ही डाल देंगे नमक अपने स्वाद के अनुसार, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। अब इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी ज़रूर से डालें, टेस्ट आता है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल डालने से एकदम नटी टेस्ट आता है। अब इसमें हमें डालना है खाने का सोडा, तो सिर्फ दो चुटकी ही डालना है। इस तरह से लेना है एक चुटकी दूसरा चुटकी बस इतना ही डालना है। ज़्यादा बेकिंग सोडा नहीं डालें, नहीं तो आपका नाश्ता ये बिखर जाएगा। अब साथ में ही डाल देंगे एक चम्मच घी। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जब सूजी और आटा को मिक्स करेंगे तो कभी ऐसा लगे कि गीला लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा आटा डाल सकते हैं। बस इस तरह से अच्छी तरह से मसल मसल के मिक्स करना है। जैसे हम लोग आटा गूंदते हैं ना, बस वैसे ही मिक्स करना है। सूजी और मैदा को मसलते मसलते एकदम अच्छी तरह से ये चिकना हो गया है। एकदम सॉफ्ट डो बन के रेडी हो गया है। अब आप देख सकते हैं जैसे मैं उंगली डाल रही हूँ कितना ज़्यादा सॉफ्ट है कि अंदर तक चला जा रहा है। अब इसे ढक के 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट हो गया, 10 मिनट में सारे मसाले और सूजी अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब एक बार फिर से मसल लेते हैं। मसलने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि इसमें देखिए 10 मिनट में अच्छी तरह से खमीर भी आ गया है। अब इससे दो लोई बनाएंगे। बड़े बड़े साइज़ का लोई बनाना है, इतने बड़े बड़े साइज़ का लोई बनाना है, छोटा नहीं बनाना है। बस अब हाथ से इस तरह से चिकना कर देंगे। अब ये लोई बन के रेडी हो गया। अब इस लोई को हमें बेलना है। आप इसी तरह से भी बेल सकते हैं या फिर इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे तो काफ़ी जल्दी बेला जाता है। बस हल्का सा स्प्रिंकल करेंगे सूखा आटा और एक बड़े साइज़ का रोटी, इतने बड़े साइज़ का बेल के रेडी कर लेंगे। अब हमने बड़े साइज़ का बेल के रेडी कर लिया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कितना ज़्यादा मोटा रखना है। बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है और पतला भी नहीं रखना है, मीडियम रखना है। अब इसके बाद क्या करेंगे, घी लेंगे और आधा चम्मच घी इसके ऊपर इस तरह से पूरा फैला के लगा देंगे। पूरा जो रोटी बना के रखा है ना हमने, उसमें पूरा अच्छी तरह से फैलाना है चारों साइड। अब घी अच्छी तरह से पूरा लग गया है। अब इसमें थोड़ा सा सूखा आटा स्प्रिंकल करेंगे इस तरह से और हल्का हल्का हाथ से इस तरह से फैला देंगे। बस अब इतना ही करना है। अब इस रोटी को हमें फोल्ड करना है। फोल्ड थोड़े अलग तरीके से करना है। पहले एक बार इस तरह से फोल्ड करेंगे, इसके ऊपर थोड़ा सा फिर से घी लगाएंगे और हल्का सा फिर आटा स्प्रिंकल करेंगे। ये प्रोसेस इसलिए कर रहे हैं कि जब आप इस रेसिपी को बनाएंगे तो एकदम अच्छी तरह से लेयर लेयर निकलेगा और देखने में भी बहुत सुंदर दिखेगा। फिर से घी थोड़ा सा लगाएंगे और फिर थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल करेंगे। अब फिर से एक बार फोल्ड करेंगे, इस तरह से फोल्ड कर देना है। अब इसको पलट देते हैं और जो एक्स्ट्रा पार्ट बचा है इसी में इस तरह से फोल्ड कर देना है। अब इसके ऊपर फिर से थोड़ा सा घी लगाएंगे। आप घी की जगह तेल भी लगा सकते हैं, लेकिन घी से एक स्वाद आता है। बहुत ज़्यादा घी नहीं लगता है, एक चम्मच ही लगता है, एक चम्मच में पूरा रोटी में लग जाता है। इसको थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से फोल्ड करना है। पहले इस तरह से फोल्ड करेंगे, और इधर का इसके ऊपर फिर इस तरह से फोल्ड करेंगे। अब आप देख सकते हैं इतने ही में दिख रहा है कितना लेयर बन के रेडी होगा। अब इसको इस तरह से खींचना है हल्का सा, खींच के गोल कर देना है, लोई बना देना है। अब फिर देखिए अब इस तरह से हल्के हल्के हाथ से गोल कर देंगे। बहुत ही आसानी से हो जाती है, मेहनत बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ समझने का तरीका है बस। देखिए अब ये गोल हो गया है। अब इसको इसी तरह से फोल्ड कर देंगे और थोड़ा सा लंबे आकार का बना देंगे। बस इस तरह से हल्का हल्का रोल कर देंगे। अब ये बन के रेडी हो गया। अब इसी तरह से दूसरा पीस भी बना के रेडी कर लेंगे। अब ये दोनों लोई बन के रेडी हो गया। अब इसे हमें भाप में पकाना है, स्टीम देना है। तो एक कढ़ाई में पानी गर्म करेंगे। पानी जब गर्म हो जाएगा तो एक जाली वाली ये प्लेट रख देंगे इसके ऊपर और बस ये सूजी का जो हमने डो रेडी कर रखा है बना के, अब इसके ऊपर रख देंगे और ढक के 10 से 15 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। 10 से 15 मिनट हो गया है, पूरी अच्छी तरह से पक चुका है। अब आप देख सकते हैं कलर भी चेंज हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं और ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। अब ये ठंडा हो गया है पूरी अच्छी तरह से। अब इसे हमें कटिंग करना है। अब हमें पतले पतले स्लाइस में कट कर लेना है। इस तरह से कट करेंगे, एकदम आसानी से कट हो जाता है। अब हमने सारे को कट कर लिया है। मैं आपको एक पीस उठा के दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है अंदर पूरा लेयर। जब हम इसे फ्राई करेंगे तो इसका लेयर और भी अच्छा दिखेगा। फ्राई करने के लिए एक पैन में तेल गरम करेंगे। तेल जब गरम हो जाएगा तो गैस का फ्लेम मीडियम करेंगे और मीडियम फ्लेम में ही इसे तलना है। आप इसे मीडियम फ्लेम में तलेंगे तो पूरे अंदर तक अच्छी तरह से सीकेगा और यदि आप हाई फ्लेम कर देंगे तो ऊपर से ब्राउन हो जाएगा और अंदर कच्चा रह जाएगा। अब एक एक बार करके पलट लेते हैं। अब एक साइड अच्छी तरह से कलर चेंज हो गया, आप देख सकते हैं परत भी दिख रहा है और एकदम ये खस्ता बनता है। आप इस नाश्ते को स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये सूजी और आटे से बना हुआ है तो ख़राब तो होता ही नहीं है, बल्कि बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। आप शाम में चाय के साथ इसे आसानी से खा सकते हैं। अब पूरी अच्छी तरह से कलर चेंज हो गया है, ब्राउन हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं और बाकी का भी सेम प्रोसेस है, इसी तरह से हमें तल लेना है। अब ये सूजी और आटे का नाश्ता बन के रेडी हो गया। आप देख सकते हैं कितना सुंदर कलर आया है। कलर के साथ साथ एकदम ये खस्ता बनता है और बनाना तो बिल्कुल भी इजी है और देखने में भी काफ़ी सुंदर दिख रहा है। जैसे हम लोग मठरी बनाते हैं ना, बस वैसे ही है सूजी का मठरी। अब मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ कि ये कितना ज़्यादा खस्ता बना है। आप देख सकते हैं एकदम लेयर लेयर निकल गया है। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।